नमस्कार दोस्तों, Scholarship को लेकर कल मैंने एक विडियो में आपको बताया था कि बूंदी डिस्ट्रिक्ट द्वारा जो pfms fails को लेकर एक नोटिस जारी किया गया था कि अगर उनका रजिस्ट्रेशन वहाँ पर फेल हो रहा है तो ऐसे स्टूडेंट हैं उनको है जो नया अकाउंट खुलाना है। तो दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे कल के इस विडियो में कमेंट आ रहे थे कि सर जिनको 40% Scholarship आ गई है तो क्या 60% Scholarship के लिए हमें जो नया अकाउंट है वो ओपन करवाना पड़ेगा या नहीं करवाना पड़ेगा। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग आप लोगों में बहुत सारा कंफ्यूजन है कि क्या हमें सेकंड किस्त के लिए है जो नया अकाउंट ओपन करवाना है या नहीं करवाना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको स्पष्ट बता देता हूँ कि ऐसे स्टूडेंट जिनके Scholarship स्टेटस में जो pfms registration fail दिखा रहा है, रिवर्ट टू ड्यू दिखा रहा है, ऐसे स्टूडेंट को दोस्तों है जो एक नया अकाउंट वहाँ पर है जो अपने जन आधार कार्ड और Scholarship प्रोफाइल में है जो नया अकाउंट ऐड करना है, तभी दोस्तों आपकी Scholarship है जो आएगी, ठीक है। अदरवाइज जिनकी 40% Scholarship आ गई है और जिनके रिवर्ट टू ड्यू नहीं दिखा रहा है उनको है जो किसी भी प्रकार का कोई भी बैंक अकाउंट वहाँ पर चेंज नहीं करना है। बिल्कुल आप वहाँ पर है जो, जो नया वाला आईएफएससी कोड है वो चेंज कर सकते हो आप सभी। लेकिन जिनका जो रजिस्ट्रेशन फेल दिखा रहा है पीएफएमएस, वही दोस्तों है उन्हीं स्टूडेंट को है जो नया अकाउंट ऐड करना है। अब नया अकाउंट कैसे ऐड करना है, इसके अलावा दोस्तों आपका जो, जो बैंक अकाउंट ऑलरेडी लगा हुआ है उसको उसी बैंक में या तो फिर उसको नया अकाउंट जो पहले वाला आपका अकाउंट है उसको क्लोज करवा के नया अकाउंट ओपन करवा के उसको ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज किसी अन्य बैंक में है जो अकाउंट ओपन करवा के आप है जो ऐड कर सकते हैं, तभी दोस्तों आपकी जो Scholarship है वो आ पाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आप बिल्कुल कंफ्यूजन मत होना, क्योंकि जिन स्टूडेंट के 40% Scholarship आ गई है और वो जाकर अपने Scholarship स्टेटस में एक बार चेक करें कि आपका पेमेंट अभी मान लो Scholarship डिस्ट्रीब्यूट दिखा रही है या फिर पेमेंट सैंक्शन दिखा रहा है या डीएलओ अप्रूव दिखा रहा है या फिर बिल जनरेट दिखा रहा है, तो उनको दोस्तों बैंक अकाउंट चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सेम बैंक अकाउंट आपको वहाँ पर रखना है। और यहाँ पर दोस्तों किन को बैंक अकाउंट चेंज करना है, जिनका सिर्फ जो pfms registration fails दिखा रहा है उन सभी स्टूडेंट को है जो अपना बैंक अकाउंट वहां पर नया ऐड करना है। जो एसजेई ऑफिस बूंदी द्वारा जो नोटिस जारी किया गया था उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। तो आप है जो अपना बैंक अकाउंट अगर आपके Scholarship स्टेटस में पीएफएमएस फेल आ रहा है तो बिल्कुल आप है जो नया अकाउंट ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ अब आपको समझ में आ गया होगा कि किन स्टूडेंट को है जो अपना नया अकाउंट ऐड करना है और किन को नहीं करना है। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी तो विडियो को लाइक करें और जल्दी आपकी 60% Scholarship है वो आने वाली है, तब आपको विडियो के माध्यम से जो जानकारी दे दी जाएगी। Thanks for watching.